Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. India's historical figure की सीरीज़ में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे भारत रत्न अटल जी के बारे में। तो आज हम atal bihari vajpayee जी के बारे में सारी बातें जानेंगे, कौन-कौन सी स्कीम इनके द्वारा शुरू की गई थी जिनसे क्वेश्चन लगातार एग्जाम में बनते हैं, इनकी रचनाओं के बारे में, लेगेसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन शुरुआत करेंगे Early life से, कहाँ इनका जन्म होता है, इनका political career कैसे शुरू होता है, और ये भारत के former prime minister भी रहे हैं, साथ ही साथ पहले नॉन कांग्रेसी प्राइम मिनिस्टर हैं जिन्होंने अपने पाँच साल मतलब पूरा टेन्योर यहाँ पर कंप्लीट किया है। क्योंकि इसके पहले दादा जो मोरारजी देसाई हैं वो भी प्राइम मिनिस्टर बने थे, लेकिन उनका टेन्योर कंप्लीट नहीं हुआ था। तो पहले नॉन कांग्रेसी प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने अपने पाँच साल के टेन्योर को, कार्यकाल को कंप्लीट किया है, वो है atal bihari vajpayee जी। तो आज इनकी बायोग्राफी को हम पढ़ते हैं। अगर आपको यहाँ पर PDF चाहिए तो हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं, लेकिन मैं अगेन आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कॉपी पेन लेकर बैठिएगा और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट लगते हैं अटल जी के बारे में आप उनको नोट डाउन करते जाइएगा। तो आप सोचेंगे कैसे पॉइंट्स मैम, क्वेश्चन कैसे बनेंगे, तो मैं आपको क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही बता देती हूँ। पहला क्वेश्चन बन सकता है कि atal bihari vajpayee जी को भारत रत्न सम्मान कब दिया गया। दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि golden triangle sorry golden quadrilateral की शुरुआत किसके द्वारा की गई। आज हम बात करते हैं सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। बचपन में आप लोगों ने एक ऐड ज़रूर देखा होगा, स्कूल चले हम, काफ़ी फेमस था। तो वो स्कूल चले हम या सर्व शिक्षा अभियान, और आज हम जिसके बारे में बात करते हैं राइट टू एजुकेशन, उसको इनिशिएट किसने किया। या फिर हम जो चंद्रयान वन के बारे में बात करते हैं, चंद्रयान वन के लिए परमिशन किसने दी थी, किसने अप्रूवल दिया था। या फिर आप बात कर सकते हैं यहाँ पे पहली बस सर्विस लाहौर और भारत के बीच में, india और पाकिस्तान के बीच में किसने इनिशिएट की थी, किसने शुरू करवाई थी। ऐसे कई सारे क्वेश्चन हैं और कई सारी बुक्स से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं। तो इन सभी प्रश्नों के आंसर आज आपको सेशन में मिल जाएंगे। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और है आप लोगों के लिए, हमारा SSC कोर्स और SSC टेस्ट सीरीज दोनों अवेलेबल है PARCHAM के एप्लीकेशन पे। अगर आप कोर्स को या टेस्ट सीरीज को परचेस करना चाहते हैं तो आप एप्लीकेशन के जरिए परचेस कर सकते हैं। बस आपको करना है कि पूजा टेन कोड यूज़ कीजिएगा, जिससे एडिशनल आपको टेन परसेंट डिस्काउंट वहाँ पर मिल जाएगा। आप इंडिविजुअल कोर्सेज को भी परचेस कर सकते हैं। हो सकता है कोई बच्चा है उसको सारे सब्जेक्ट जीएस के आते हैं बहुत अच्छे से, बस पॉलिटी में दिक्कत है या बस फिर हिस्ट्री में या फिर साइंस अकेले में दिक्कत है, तो आप ऐसे इंडिविजुअल कोर्सेज को भी परचेस कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम हमारे former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji के बारे में। atal bihari vajpayee जी का जो जन्म है वो पच्चीस दिसंबर को होता है। पच्चीस दिसंबर को नाइनटीन ट्वेंटी फोर में इनका जन्म होता है, लेकिन कहीं-कहीं आपको डेटा देखने को मिलेगा कि इनका जन्म जो है वो नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में हुआ, क्योंकि आपने देखा होगा पहले ऐसा रिवाज चला करता था, स्पेशली अगर हम यूपी की तरफ बात करें तो जो बच्चा होता था उसकी डेट ऑफ बर्थ को बढ़ाकर लिख दिया जाता था कि ये बच्चा हमारा SARKARI नौकरी करेगा और इसको दो साल एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, एक साल एक्स्ट्रा मिल जाएगा, इस तरीके से होता था। तो कहीं-कहीं पे आपको डेटा नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स भी मिल सकता है। तो इनका जन्म एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। इनके फादर जो थे वो टीचर थे और 25 दिसंबर को 1924 में इनका जन्म मध्य प्रदेश के ग्वालियर में होता है। कहाँ पर होता है? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में इनका जन्म होता है 25 दिसंबर को। हालांकि इनके जो पेरेंट्स होते हैं, इनके जो फादर होते हैं, वो मैं बात करूं तो यूपी से बिलोंग करते हैं। इनका जो विलेज होता है वो वटेश्वर आगरा डिस्ट्रिक्ट यूपी में होता है, लेकिन वो माइग्रेट हो जाते हैं और माइग्रेट करके ग्वालियर शिफ्ट होते हैं और ग्वालियर में ही 25 दिसंबर 1924 को अटल जी का जन्म होता है। एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊं, अटल जी के पेरेंट्स माता और पिता दोनों का नाम एक ही है, कृष्णा देवी एंड कृष्ण बिहारी वाजपेयी। तो कृष्णा देवी और कृष्ण बिहारी वाजपेयी जो है इनके माता और पिता का नाम होता है। इनके फादर जो होते हैं वो एक टीचर होते हैं। इनकी जो प्राइमरी एजुकेशन होती है वो वहीं के लोकल स्कूल्स जो होते हैं वहाँ पर होती है। सरस्वती शिशु मंदिर, हालांकि सरस्वती शिशु मंदिर बहुत अच्छा स्कूल है, तो सरस्वती शिशु मंदिर जो है ग्वालियर में, वहाँ पर इनकी इनिशियल एजुकेशन होती है। उसके बाद ये एंग्लो वर्निकुलर मिडिल बड़नगर जो उज्जैन में डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ पर इनके फादर हेडमास्टर हो जाते हैं और वहाँ पर ये स्कूल के लिए जाते हैं। लेकिन कहानी कहाँ से शुरू होती है पता है? जब ये ग्रेजुएशन करने के लिए विक्टोरिया कॉलेज आगरा यूनिवर्सिटी में दाखिला लेते हैं, जिसको आज हम Maharani Lakshmibai government college of excellence के नाम से जानते हैं, विक्टोरिया कॉलेज, जहां पर ये ग्रेजुएशन करने के लिए bachelor of arts in Hindi, English, Sanskrit, ये सब करने के लिए जब जाते हैं तो वहाँ पर उनकी मुलाकात होती है राजकुमारी कौल से। कई सारे लोगों ने, आप लोगों ने अटल बिहारी वाजपेयी जी और राजकुमारी कौल जी की कहानी के बारे में सुना भी होगा। हालांकि ऐसा बताया जाता है कि राजकुमारी कौल को बेहद पसंद किया करते थे अटल जी, लेकिन दोनों की कभी शादी नहीं हुई। लेकिन जो राजकुमारी कौल जी की बेटी थी नमिता, तो नमिता को as a foster parent adopt किया था, एडॉप्शन किया था अटल जी ने, और अटल जी ने ही इनकी बेटी की परवरिश की है। ऐसा बताते हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर बनते हैं अटल जी, तो पहली बार ऐसा होता है कि किसी प्रधानमंत्री के आवास में, प्रधानमंत्री के घर कोई दूसरी फैमिली रह रही है, क्योंकि हाँ बिल्कुल आपने सही सुना, राजकुमारी कौल, उनके हस्बैंड और उनके बच्चे अटल जी के साथ प्रधानमंत्री हाउस में, प्राइम मिनिस्टर हाउस में रहा करते थे। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग कहानी है और ये काफ़ी लंबी लव स्टोरी बताई जाती है। कुछ लोग इसे फ्रेंड्स कहते हैं, कुछ लव स्टोरी कहते हैं, जो भी है बहुत ही अच्छा रिलेशन है। और 2014 में जो है वो राजकुमारी कौल का निधन हो जाता है और उसके बाद ये लगभग 50 साल चलने वाली ये फ्रेंडशिप का अंत हो जाता है। लेकिन 2014 में जब राजकुमारी कौल का निधन होता है ना, तो उस समय अटल जी की तबीयत भी बेहद ख़राब चल रही होती है, तो इसके कारण इनके फ्यूनरल में अटल जी शामिल नहीं हो पाते। चलिए हम बातें आगे करते हैं। विक्टोरिया कॉलेज से ग्रेजुएशन करते हैं और ग्रेजुएशन करने के बाद ये एक कह सकते हैं कि इनका एक छोटा सा political career या फिर पॉलिटिक्स की तरफ ये अट्रैक्ट होते हैं और उस डायरेक्शन में जाना ये शुरू कर देते हैं।
ठीक है, तो इन्होंने स्टार्ट किया था ग्वालियर में आर्य कुमार, आर्य कुमार सभा। आर्य कुमार सभा में जो है वो एक मूवमेंट में ये शामिल हुए थे और फिर इसके जनरल सेक्रेटरी 1944 में बन जाते हैं। लेकिन इनका जो ज़्यादा लगाव है, ज़्यादा झुकाव है, वो संघ की तरफ होता है, जिसको हम आरएसएस कहते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में आरएसएस में ये 1939 में एंट्री करते हैं। तो 1939 में इनकी एंट्री जो है वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में हो जाती है, एज अ वॉलेंटियर होती है, और ये इन्फ्लुएंस होते हैं बाबा साहब आप्टे से, और उनसे इन्फ्लुएंस होकर एज अ वॉलेंटियर इसको आरएसएस को ज्वाइन कर लेते हैं। फिर आरएसएस के एक ट्रेनिंग कैंप होता है कि कैसे आपको प्रचार करना है संघ का, क्या हमारी विचारधारा है, तो एक ट्रेनिंग होती है ना, तो एक उस ट्रेनिंग को ज्वाइन करते हैं 1940 से 1944 के बीच में, और फिर एक प्रचारक बन जाते हैं। प्रचारक मतलब एक फुल टाइम वर्कर आप बोल सकते हैं आरएसएस की टर्म में 1947 में। ठीक है, अब एक और किस्सा यहाँ पर याद आता है कि कभी आपने ऐसा सोचा है कि आपके पेरेंट्स को भी पीएचडी करनी है और आपको भी पीएचडी करनी है और आप एक ही यूनिवर्सिटी में दाखिला लें, एक ही क्लास में हो, मतलब क्लासमेट बन जाए, ऐसा होता है क्या? लेकिन ऐसा अटल जी के साथ हुआ था। 1945 में अटल जी ने लॉ के लिए, लॉ की पढ़ाई करने के लिए 21 साल की उम्र के थे, कानपुर कॉलेज में इन्होंने दाखिला लिया। कानपुर कॉलेज, डीएवी कॉलेज में इन्होंने दाखिला, दाखिला लिया और उनके जो पेरेंट्स थे, मतलब इनके जो फादर थे, वो भी रिटायर हो गए थे। उन्होंने भी 30 साल की अपनी टीचिंग की सर्विस कंप्लीट कर ली थी और उसके बाद रिटायरमेंट के बाद इन्होंने भी क्या था, लॉ कॉलेज में लॉ की स्टडी करने के लिए दाखिला लिया। तो यहाँ पे वाजपेयी जी और उनके फादर एक ही कॉलेज में एक साथ एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ाई किया करते थे। बताया जाता है कि अटल जी को खाने पीने का बड़ा शौक था, तो आप इन्हें कई बार यहाँ पे खाना बनाते हुए भी देखेंगे। अगर आप इनकी गूगल में पिक्चर सर्च करेंगे तो आपको कई सारी ऐसी पिक्चर्स मिल जाएंगी। चलिए अब आगे बात करते हैं 1942 की। 1942 में भारत में क्या चल रहा होता है? भारत में क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा होता है, भारत छोड़ो आंदोलन, राइट। भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा होता है 1942 में, और आरएसएस मतलब संघ डिसाइड करता है कि हम क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर 1942 में वाजपेयी जी और उनके यंगर एल्डर ब्रदर प्रेम को यहाँ अरेस्ट कर लिया जाता है और 24 दिन तक जेल में रखा जाता है, क्योंकि बताया जाता है कि इन लोगों ने क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। लेकिन यहाँ पे फिर रिटर्न स्टेटमेंट अटल जी लिख कर देते हैं कि नहीं भाई, हम तो भीड़ का हिस्सा बन गए थे, लेकिन हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट में शामिल होने का कोई उद्देश्य नहीं था और ना ही हम इसमें शामिल हुए थे, तो ये एक फॉल्स र्यूमर है। और उसके बाद अटल जी को छोड़ दिया जाता है। अब यहाँ पे जब पार्टीशंस के लिए, भारत और पाकिस्तान के पार्टीशन के लिए जब राइट शुरू होते हैं, दंगे शुरू होते हैं, तो उत्तर प्रदेश मतलब जो स्टडी कर रहे होते हैं वो कानपुर में लॉ की, वो उसको छोड़ देते हैं वहीं पर, और उसके बाद एक आरएसएस के प्रचारक के रूप में वापस से उभर कर आते हैं। फिर यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय जी संघ के बहुत बड़े लीडर होते हैं, संघ के प्रेसिडेंट भी आप कह सकते हैं, दीनदयाल उपाध्याय जी होते हैं, उनके अंडर ही सारा काम होता है। तो ये पढ़ा लिखा आदमी है, हिंदी भी जान-, जानता है, अच्छे से पढ़ना देखना जानता है, लॉ की स्टडी भी कर रहा था और बोलने में भी काफ़ी अच्छे हैं, स्पीच में अच्छे हैं, क्योंकि हमारे भारत के सबसे अच्छे अगर व्याख्या की बात करें, वक्ता की बात करें तो अटल जी का नाम आता है।
स्पीच देने में बहुत माहिर थे और जब ये बोलते थे तो लोग इनको सुना करते थे। तो दीनदयाल उपाध्याय जी के साथ मिलकर इन्होंने कई सारे न्यूज़पेपर और को पब्लिश करवाया, उनके लिए काम करना इन्होंने शुरू किया। जैसे कि अगर हम बात करते हैं राष्ट्रधर्म, राष्ट्रधर्म एक हिंदी मंथली था, इसके अलावा पंचजन हिंदी वीकली था और स्वदेश और वीर अर्जुन जैसी डेली न्यूज़पेपर में इन्होंने काम करना शुरू किया था दीनदयाल उपाध्याय जी के अंतर्गत। ठीक है, अब आगे अगर हम इसके और आगे बात करते हैं इनके और पॉलिटिकल करियर के बारे में, तो जैसा कि मैंने कहा कि जंग जनसंघ में एक अब उभरते हुए सितारे के रूप में आ गए हैं। ठीक है, इसलिए जनसंघ के द्वारा वाजपेयी जी को national secretary of the party charge of the northern region Delhi में इनको अपॉइंट कर दिया गया था। इनकी विचारधारा आरएसएस की विचारधाराओं से थोड़ी सी अलग थी, इसलिए हमेशा कहा जाता था कि right man in wrong party. अगर कभी भी स्टेटमेंट मिले कि स्टेटमेंट किसके रिस्पेक्ट में बोला जाता है कि right man in wrong party, तो ये स्टेटमेंट जो है वो अटल जी के लिए बोला जाता है, क्योंकि इनकी विचारधारा संघ की विचारधाराओं से थोड़ा सा डिफर करती थी। ठीक है, ये कोई प्रैक्टिशनर हिंदू नहीं थे या बहुत ज़्यादा you know कि इनका ऐसा नहीं था कि आपको मंदिर तोड़ना चाहिए फिर दूसरा मंदिर बनाना चाहिए था। इनका ये था कि भाई देश है हमारा, देश रहना चाहिए और देश के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना चाहिए, देश के लिए हमें लोगों को वो फैसिलिटी प्रोवाइड करनी चाहिए जो लोगों की रिक्वायरमेंट है। जैसे हम रोटी कपड़ा मकान कहते हैं, लोगों को एजुकेशन दो, इंफ्रास्ट्रक्चर दो, हॉस्पिटल बनवाओ, ये इनकी विचारधाराएं थी और जो बिल्कुल सही भी थी। बाकी इनका ऐसा कुछ नहीं था कि आपको बाबरी मस्जिद गिराओ फिर अयोध्या मंदिर बनवाओ, है ना, ऐसा कुछ भी इनका पॉइंट ऑफ व्यू नहीं था। हालांकि जब बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया और फिर राम मंदिर का जो मूवमेंट शुरू हुआ उसमें वो शामिल थे, लेकिन इनकी विचारधारा आरएसएस के बाकी लोगों की विचारधारा से थोड़ी सी अलग थी, इसलिए इन्हें right man in wrong party के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब इन जैसा कि मैंने कहा भारतीय जनसंघ में ये काम कर रहे थे 1951 में और इनको national secretary of the party in charge northern region के लिए बनाया गया था। ठीक है, अब ये बोलने में बड़े माहिर थे, बोलने में बहुत माहिर थे और लोग इनकी बातें सुनते थे। जब 1957 के इलेक्शन होते हैं, जनरल इलेक्शन हमारे देश के अंतर्गत होते हैं, तो लोकसभा के इलेक्शन में वाजपेयी जी को तीन सीटों से लड़वा दिया जाता है। संघ के द्वारा क्या किया जाता है, तीन अलग अलग सीटों से वाजपेयी जी को लड़वा दिया जाता है। एक मथुरा की सीट होती है, लखनऊ की सीट होती है और बलरामपुर की सीट होती है। जो मथुरा की सीट होती है वो मथुरा के राजा होते हैं महेंद्र प्रताप, उनके अगेंस्ट फाइट करते हैं, लेकिन लगभग 24% इनको वोट मिलते हैं, थर्ड रैंकिंग पे आते हैं। लखनऊ का भी इलेक्शन हार जाते हैं, लेकिन बलरामपुर की जो सीट होती है वो जीत जाते हैं और इस तरीके से इनका एक political career शुरू हो जाता है और इस संसद सांसद के रूप में, एक एमपी के रूप में पार्लियामेंट में एंटर हो जाते हैं। क्योंकि लोगों का ये मानना था कि इतना यंग व्यक्ति, इतना इंटेलिजेंट व्यक्ति जो बोलने में अच्छा है, जिसकी फॉरेन पॉलिसीज बहुत अच्छी है, जो इंटरनेशनल हमारे जो रिश्ते हैं उनको मजबूत करने की ताकत रखता है, तो लोग इसकी बात सुनेंगे, ऐसे व्यक्ति को जो है वो संसद में जाना चाहिए था। यही रीज़न था कि 1957 में इनको तीन अलग अलग जगहों से इलेक्शन लड़ाया जाता है और फाइनली ये बलरामपुर की सीट से जीत जाते हैं और एमपी बन जाते हैं, लोकसभा के मेंबर बन जाते हैं 1957 में। अब यहाँ पर इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी अगर आपसे कोई पूछ ले तो आप इसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे। रीजन इज दैट ये केवल एकमात्र ऐसे पर्सन है जो चार चार अलग अलग राज्यों से एमपी का चुनाव लड़े हैं।
चार अलग-अलग राज्यों से, यूपी से भी लड़ा है इन्होंने चुनाव, दिल्ली से भी लड़ा है, मध्य प्रदेश से भी लड़ा है। तो ऐसे मतलब अलग-अलग जगहों से इन्होंने इलेक्शन लड़े हैं, चाहे वो मथुरा हो, फिर आपका लखनऊ हो, दिल्ली हो, ग्वालियर हो, है ना, बलरामपुर हो। इसलिए आप कोई एक कॉन्स्टिट्यूंसी इनकी डिफाइन नहीं कर सकते। क्लियर हो गए थे चीज़ें। चलिए अब दीनदयाल उपाध्याय जी का जो है वो निधन हो जाता है और आपने इनकी ऊपर भी हम बायोग्राफी डिस्कस करेंगे, इनके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। बहुत ही शानदार पॉलिटिशियन रहे हैं और इनका निधन कैसे हुआ अभी भी कंट्रोवर्सी ही है कि रॉबरी से हुआ, किसी ने मार दिया, क्योंकि मुगलसराय स्टेशन के पास इनकी बॉडी मिलती है, राइट। तो दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो दीनदयाल उपाध्याय जी का निधन हो जाता है और उसके बाद सारी जो कमांड होती है वो किसके पास हो जाती है, वाजपेयी जी के पास आ जाती है। तो जनसंघ की जो कमांड होती है, लीडरशिप होती है, वो वाजपेयी जी के साथ में आ जाती है। He become the national president of Jansangh in 1968 और पार्टी को रन करते हैं किसके साथ, नानाजी देशमुख के साथ, बलराज माधो एंड एल के आडवाणी, लालकृष्ण आडवाणी जी। ठीक है, एक और बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा है, जब अगले इलेक्शन होते हैं, मतलब नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन अगर हम बात करते हैं 1996 के आसपास के जो इलेक्शंस होते हैं, तो उसमें पार्टी पूछती है कि भाई अगर हम इलेक्शन जीत जाएंगे, जैसे कि होता है ना आज भी इलेक्शन होते हैं तो पूछा जाता है पार्टी से अगर आप इलेक्शन जीत गए तो आपका प्रधानमंत्री का चेहरा कौन रहेगा, तो अगर bjp बोल रही है कि मोदी रहेंगे, कांग्रेस बोल रही है कि राहुल गांधी रहेंगे, तो ऐसे व्यक्ति को डिसाइड किया जाता है। तो यहाँ पे जब इलेक्शन की बात आ रही थी तो पूछा जा रहा था bjp से कि आप, मतलब ये भारतीय जनसंघ से कि अगर आप लोग इलेक्शन जीत जाते हैं, bjp के बाद की बात कर रही हूँ, तो क्या होगा, तो आप किसे अपना प्रधानमंत्री का चेहरा बनाएंगे। तो लाल कृष्ण आडवाणी जी ने सडनली उठे, माइक पकड़ा और कह दिया कि हमारे प्रधानमंत्री के चेहरे जो हैं वो अटल जी रहेंगे। फिर अटल जी खड़े होते कहते नहीं नहीं, आ, जो आडवाणी जी हैं वो चेहरे रहेंगे। तो आडवाणी जी कहते हैं कि तुम बोलने पे अच्छे हो और तुम्हारा अनाउंसमेंट मैंने यहाँ पे कर दिया है, इसलिए तुम ही जो हो वो हमारे प्रधानमंत्री के चेहरे रहोगे। तो ये भी एक बहुत ही फेमस किस्सा यहाँ पर देखने को मिलता है। चलिए हम वापस आते हैं कि नेशनल प्रेसिडेंट बन जाते हैं जनसंघ के 1968 में अटल जी। ठीक है, अब किस तरीके से ये जनसंघ bjp बनता है उसके ऊपर हम चर्चा कर लेते हैं। तो मैंने कहा कि वाजपेयी जी का political career कुछ इस तरीके से रहा है, इन्होंने अलग-अलग जगहों से जो है वो इलेक्शन लड़े हैं। लगभग 10 बार ये लोकसभा के मेंबर रहे हैं, 4 अलग-अलग स्टेट से, और 2 बार राज्यसभा के भी मेंबर के रूप में इन्होंने काम किया है। अब समय आता है 1975 का। 1975 इमरजेंसी का दौर होता है। इमरजेंसी का दौर होता है, इंदिरा गांधी जी के द्वारा इमरजेंसी लगाई जाती है और इमरजेंसी के समय भी बेंगलोर के आसपास से जो है अटल जी को गिरफ्तार भी किया जाता है। अब इंदिरा जी अनाउंस करती है 1977 में इमरजेंसी को ख़त्म करने की बात, तो इमरजेंसी को 1977 में ख़त्म कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जो आपका जनता पार्टी है और जो आपका संघ है, दोनों मिलकर यहाँ पर जनरल इलेक्शन लड़ते हैं 1977 के, और दोनों की मिलीजुली भगत जो है वो इस इलेक्शन को जीत जाती है। और मोरारजी देसाई जो है वो पहले ऐसे प्राइम मिनिस्टर बनते हैं जो कि नॉन कांग्रेसी होते हैं। और मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट में ही मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, अगर हम बात करते हैं विदेश मंत्रालय किसके पास होता है, atal bihari vajpayee जी के पास होता है।
Atal Bihari Vajpayee जी जब बोलते थे तो ऐसा नहीं था कि हम उनकी पार्टी के लोग ही सुनते थे, अपोजिशन की पार्टी के लोग भी उनको सुनते थे और बहुत बड़े प्रशंसक थे पंडित जवाहरलाल नेहरू अटल जी के। और जब भी कोई फॉरेन डेलीगेट्स आते थे तो वो अटल जी को कह के मिलवाते थे उनसे कि ये हमारे यंगेस्ट लीडर हैं और आने वाले समय में मतलब इनका फ्यूचर बहुत ब्राइट होगा। इनफैक्ट ऐसा बताया जाता है कि जब एक्सटर्नल मिनिस्टर बनते हैं वाजपेयी जी, तो आपको बता दूं कि जब पंडित जवाहरलाल नेहरू जी प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके पास एक और पोर्टफोलियो था, वो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री को भी संभाला करते थे। तो उनका जो कैबिन था वहाँ पर उनकी पिक्चर लगी हुई थी। और जब अटल जी फाइनेंस आपके फॉरेन मिनिस्टर बनते हैं तो जवाहरलाल नेहरू जी की पिक्चर को वहाँ से उनके कैबिन से हटा दिया जाता है। तो फिर अटल जी बोलते हैं किसने वो पिक्चर हटाई, और अटल जी उस पिक्चर को वापस लगवाते हैं। मतलब बहुत बड़े आप कह सकते हैं कि अगर राजनीति इन्होंने किसी से सीखी है तो वो देख देख के पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को देख देख के अटल जी ने जो है वो राजनीति सीखी है। तो वन ऑफ द आइडियल जो है अटल जी के वो नेहरू जी रहे हैं, और वैसे ही नेहरू जी प्रशंसक रहे हैं अटल जी के। भले ही दोनों अपोजिशन पार्टी के थे लेकिन दोनों एक दूसरे का सम्मान करना बहुत अच्छे से जानते थे। तो मोरारजी की गवर्नमेंट में मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो है वो किसको दिया जाता है? अटल जी को दिया जाता है। और वही वो पहला समय होता है जब यूनाइटेड नेशन जाते हैं अटल जी और अपनी स्पीच को हिंदी में देते हैं। तो ये क्वेश्चन तो बड़ा ही फेमस है और इम्पॉर्टेंट है कि हमारे देश के फॉरेन मिनिस्टर वाजपेयी जी पहले पर्सन बनते हैं 1977 में जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जाके अपनी भाषण को, अपनी स्पीच को हिंदी में डिलीवर करते हैं। क्लियर है। और उसके बाद उसके बाद क्या होता है, ये जो जनसंघ होता है और जनता पार्टी होती है, इनको मिलाकर भारतीय जनता पार्टी, जिसको आज हम bjp के नाम से जानते हैं, उसका फॉर्मेशन किया जाता है। bjp का फॉर्मेशन 1980 में किया जाता है और one of the founding member कौन है? Atal Bihari Vajpayee जी हैं। इसलिए अटल बिहारी वाजपेयी जी को bjp का पहला प्रेसिडेंट वहां पर अपॉइंट कर दिया जाता है। क्लियर हो गई थी चीज़ें। चलिए अब बात करते हैं term as a prime minister. तो प्राइम मिनिस्टर के रूप में इन्होंने तीन बार ये प्राइम मिनिस्टर की तरह चुने गए हैं। एक बार तेरह दिन के लिए चुने गए हैं, फिर थर्टीन मंथ के लिए चुने गए हैं, थर्टीन मंथ के बाद पूरा इन्होंने अपना कंप्लीट टेन्योर कंप्लीट किया है पाँच साल का। तो तीन बार भारत के प्राइम मिनिस्टर के रूप में अटल जी को चुना गया है 1996 से 2004 तक। ठीक है, तो पहली बार जैसा कि मैंने कहा 1996 में इनको चुना गया था केवल तेरह दिनों के लिए। फिर 1998 से लेकर 1999 तक, 1999 तक तेरह महीनों के लिए, तेरह महीनों के लिए अटल जी को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था। और फिर वही 1999 से लेकर 2004 तक ये भारत के प्राइम मिनिस्टर के रूप में इन्होंने काम किया, फुल टाइम प्राइम मिनिस्टर, पहले नॉन कांग्रेसी व्यक्ति जो कि पूरे पाँच साल के लिए भारत के प्रधानमंत्री के रूप में काम करते हैं। तो ये इनका टेन्योर रहा। फिर 2004 के जो इलेक्शन थे वो अटल जी हार जाते हैं। इतिहासकारों का ऐसा कहना होता है, विशेषज्ञों का ऐसा कहना होता है कि एक साल का टेन्योर और अगर इनको मिलता तो भारत और भी ज़्यादा प्रोग्रेसिव हो जाता, क्योंकि इनके ड्यूरेशन में इन्होंने जो काम किया है तो आप बिल्कुल इनको जो है भारत के अगर टॉप थ्री अगर आपसे पूछा जाए कि प्राइम मिनिस्टर कौन है तो उनमें आप अटल जी का नाम ज़रूर शामिल करेंगे अगर आप इनके कॉन्ट्रीब्यूशन को देखेंगे देश के लिए। चलिए अब इनके कॉन्ट्रीब्यूशन के ऊपर भी हमें चर्चा कर लेनी चाहिए। ठीक है, अब इन्होंने जो टेन्योर संभाला है आप देखेंगे 1999 में से लेके 2004 तक, तो इन्होंने कई आ, काम किए हैं। पहला काम इनका इनका हमेशा से कहना था कि अगर हमें देश का डेवलपमेंट करना है तो हमें साइंस की फील्ड में भी ध्यान देना होगा, हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी कंट्रीब्यूट करना चाहिए। अटल जी के समय अगर हम बात करते हैं तो हमारे जीडीपी का हमारे जीडीपी का 1.1 परसेंट हिस्सा जो है वो रिसर्च में जाना चाहिए। साइंस एंड रिसर्च डेवलपमेंट में 1.1 परसेंट हिस्सा जाना चाहिए। वहीं अटल जी ने अनाउंसमेंट भी किया था कि 2007 तक हम इसको भारत की जीडीपी का दो परसेंट कर देंगे, मतलब रिसर्च में भारत का जीडीपी का दो परसेंट हिस्सा हमें रिसर्च में देना चाहिए। इन्होंने साइंस की तरफ इनका जो झुकाव था वो बहुत ज़्यादा था, क्योंकि अगर किसी देश को आपको डेवलप करना है, बढ़ाना है और इंटरनेश इंटरनेशनल लेवल पे उस देश की छवि को बनाना है तो आपको साइंस में तो मजबूत होना ही पड़ेगा। तो जब हम चंद्रयान वन की बात करते हैं तो आप कहेंगे कि चंद्रयान वन तो 2008 में आया था और उस समय तो प्राइम मिनिस्टर जो है अटल जी नहीं थे। बिल्कुल आपने सही कहा कि 2004 तक अटल जी प्राइम मिनिस्टर थे। चंद्रयान जब, अब ऐसा तो है नहीं कि आज चंद्रयान के लिए परमिशन ली और कल चंद्रयान बन के एकदम लॉन्च कर दिया, नहीं, 2003 में जब चंद्रयान के लिए परमिशन मांगी गई थी ना, तो अटल जी ने ही परमिशन दी थी। तो अटल जी की गाइडेंस में या अटल जी की परमिशन के बाद ही चंद्र चंद्रयान जो मिशन था उसकी शुरुआत हुई थी 2003 में, भले वो 2008 में लॉन्च किया गया हो। तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा स्लोगन है जो अटल जी के लिए है, वो है जय जवान जय किसान और जय विज्ञान। तो ये जो स्लोगन या नारा है ये अटल जी का है। ये एक्चुअली इसकी शुरुआत कैसे हो रही है, जय जवान जय किसान, किसान ये किसने दिया था, लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा दिया गया था। फिर इसी में अटल जी ने जोड़ दिया जय विज्ञान और फिर जय अनुसंधान जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा दिया गया है। तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान ये किसने दिया है, मोदी जी ने दिया है। तो ये भी बातें आपको तीनों याद होनी चाहिए। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे पोखरण टेस्ट के बारे में। ठीक है, अटल जी अब प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं और अटल जी अब न्यूक्लियर टेस्ट कराना चाहते हैं, जिसको हम पोखरण सेकेंड टेस्ट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, पोखरण टेस्ट होते हैं राजस्थान में, दो टेस्ट कंडक्ट कराए जाते हैं, एक ग्यारह मई को कराया जाता है और एक तेरह मई को कराया जाता है उन्नीस सौ अंठानवे में। ग्यारह मई को और तेरह मई को उन्नीस सौ अंठानवे में अटल बिहारी राज atal bihari vajpayee जी के द्वारा पोखरण सेकेंड टेस्ट होता है। लेकिन इस टेस्ट में ये बात बिल्कुल डिक्लेयर कर दी जाती है कि भारत ये टेस्ट जो है वो एनर्जी के लिए कर रहा है, लेकिन यहाँ पर नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी भी साइन की गई थी कि कभी भी वॉर की कंडीशन में या कभी भी भारत इन न्यूक्लियर हथियारों का उपयोग नहीं करेगा। नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी यहाँ पे वाजपेयी गवर्नमेंट के द्वारा साइन की गई थी। और कुछ समय बाद पाकिस्तान में भी ऐसा ही कुछ टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। अब पाकिस्तान भी न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है, भारत भी न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है, तो यूएसए हो गया और आपका साउथ एशिया का जो रीजन हो गया और कई सारी जगहों पे एक कंसर्न जनरेट हो गया कि भाई ये दोनों देश भी अब जो है वो न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है। तो उसके बाद बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन, इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो भारत के ऊपर सैंक्शन किए गए थे। इसी टेस्ट के बाद ये घटना हुई थी।
ठीक है, और इस टेस्ट को हम ऑपरेशन शक्ति के नाम से जानते हैं। आप यहाँ पर ऑपरेशन शक्ति की जो इमेज है उसकी साइट्स को देख सकते हैं। दो टेस्ट हो रहे हैं, एक 11 मई को हो रहा है और एक 13 मई को हो रहा है, जो कि atal bihari vajpayee जी के द्वारा यहाँ पे कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, चलिए atal bihari vajpayee जी के द्वारा Lahore Declaration, Declaration पे भी साइन किए गए थे 1999 में। अब देखिएगा यहाँ पर का-, काफ़ी टेंशन हमेशा से रही है भारत और पाकिस्तान के बीच में, जो आपका एलओसी रीजन है, लाइन ऑफ कंट्रोल है, राइट। तो यहाँ पर दोनों देशों ने एक इनिशिएटिव लिया, क्योंकि गांधी, अ, इनका अटल जी का कहना था कि हमें अपने पड़ोसियों के साथ भी अच्छे संबंध बनाने चाहिए। तो इन्होंने चाइना के साथ, पाकिस्तान के साथ, अमेरिका के साथ, सभी लोगों के साथ जो है अच्छे संबंध बनाने की कोशिश की है एज अ फॉरेन मिनिस्टर और एज अ प्राइम मिनिस्टर। तो इन्होंने जो है वो टॉक इनिशिएट की पाकिस्तान के साथ कि हमारे देशों के बीच में जो भी ये, अम, टेंशन चल रही है इसको हमें ख़त्म करना चाहिए, और इसलिए atal bihari vajpayee जी और नवाज़ शरीफ के बीच में Lahore Declaration पे साइन होते हैं 1999 में। और यहाँ पर ये बात कही जाती है कि दोनों कंट्री अवॉइड करेंगे कि किसी भी तरीके की, अ, वेप-, अ, न्यूक्लियर वेपन का यूज़ वॉर में ना करें और कभी भी ये वॉर को जनरेट ना करें। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में ये साइन होता है Lahore Declaration. और atal bihari vajpayee जी के द्वारा यहाँ पर देखिए लाहौर बस सुविधा की शुरुआत भी की जाती है और खुद अटल जी जो है वो भारत से पाकिस्तान इस बस में बैठकर जाते हैं। क्लियर। लेकिन कुछ महीने बाद ही, कुछ महीने बाद ही पाकिस्तान जो है वो अटैक कर देता है कारगिल के रीजन में और kargil war शुरू हो जाती है और Lahore Declaration का खात्मा हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करते हैं kargil war के बारे में जो कि 1999 में हुई थी। पाकिस्तानी ट्रूप एंटर कर गई थी कारगिल रीजन में, कश्मीर में। ठीक है, हालाँकि यूएसए के द्वारा और वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं उनके द्वारा भी कहा गया था कि पाकिस्तान की गलती है, पाकिस्तान ने ये वॉर इनिशिएट की है और पाकिस्तान जो है वो india के रीजन में एंटर हुआ है। फिर ऑपरेशन विजय कंडक्ट कराया गया इंडियन आर्मी के द्वारा और भारत की यहाँ पर जीत होती है। तो 26 जुलाई को हम कारगिल विजय दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो आप देख रहे हैं कि, अ, जब अटल जी प्राइम मिनिस्टर हैं देश के तो kargil war भी हो रही है 1999 में। इसके अलावा 2001 में जो है वो पार्लियामेंट में अटैक भी इनके समय में ही हो जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा उठापटक चल रही है। और जब पोखरण टेस्ट कराया है तो फिर इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस भी यूएसए के द्वारा देश पे लगा दिए गए हैं। तो काफ़ी, अ, उठापटक की कंडीशन हमारे देश में उस समय चल रही है। लेकिन उसके बाद भी अटल जी ने काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव वर्क हमारे देश में किया है। अटल जी का एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट है, वो कहते हैं कि आप मित्र बदल सकते हैं पर पड़ोसी नहीं। ये बात कब बोल रहे हैं वो, ये जो कारगिल का वॉर हो रहा है कि हम तो गए थे दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए, हमने तो लाहौर एग्रीमेंट पे साइन किया था, लेकिन उसके बाद क्या किया आपने, आपने तो kargil war छेड़ दी। इसलिए इन्होंने कहा है कि आप मित्र बदल सकते हैं पर पड़ोसी नहीं। अब देखेंगे 2001 में पार्लियामेंट अटैक जो है वो भी अटल जी के समय पे ही देश में होता है। लेकिन उसके बाद भी क्या-क्या किया अटल जी ने, तो सबसे पहले आज जो हम बात करते हैं टेलीफोन पे, तो जो हमारी टेलीफोन पॉलिसी की बात करते हैं, नई टेलीकॉम पॉलिसी के बारे में, तो नई टेलीकॉम पॉलिसी को भी अटल जी ने भी इंट्रो-, अटल जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। अटल जी ने ही दिल्ली लाहौर बस सर्विसेज की शुरुआत कराई थी।
ठीक है ना। अटल जी के द्वारा जो हमारे देश की सबसे बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जिसका नाम है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जिसको हम यहाँ पर गोल्डन क्वाड्रिलेटर भी बोलेंगे। गोल्डन क्वाड्रिलेटर की शुरुआत, चार महानगरों को जोड़ने की शुरुआत और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत भी अटल जी के द्वारा की गई थी। आज हम बात करते हैं राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार कि 6 से 14 साल तक के बच्चों को जो है वो शिक्षा का अधिकार होना चाहिए। तो ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हो रहा है, 86 नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 में, वो अटल जी तो ही करवा रहे हैं और अटल जी ही राइट टू एजुकेशन आप लोगों को दे रहे हैं। सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत भी अटल जी के द्वारा यहाँ पे की गई थी। जो हम डिसइन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, आज आप देखिए बड़े पैमाने पे डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्ट्री, अ, जो पीएसयू वगैरह के लिए उसको सेटअप करने की शुरुआत किसने की थी? अटल जी ने की थी। और हम जो, अ, दिल्ली मेट्रो, अ, के प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं तो दिल्ली मेट्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत भी अटल जी के द्वारा शुरू की गई थी। तो काफ़ी ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर के काम अटल जी के द्वारा किए गए थे, ठीक है। चलिए हम बात करेंगे सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। 2000-2001 में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत की गई थी, जिसके अंतर्गत फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जो है वो 6 से 14 साल तक के बच्चों को प्रोवाइड किया जाएगा। और जब इस स्कीम की शुरुआत की गई तो यहाँ पे जो आप ड्रॉप आउट रेट है वो बहुत तेज़ी से घटा। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे as per the 2013 data the school drop out has declined from 80 lakh in 2009। तो 2009 तक 80 लाख बच्चों के द्वारा ड्रॉप आउट कर लिया जाता था, वही 2012 में ये डेटा 30 लाख हो गया। मतलब ये आप कह सकते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान को आपको फ़ायदा मिला। और जो प्राइमरी लेवल पे जो इनरोलमेंट होते हैं बच्चों के वो भी यहाँ पे इंक्रीज़ हुए, ठीक है। इसलिए 2017 में गवर्नमेंट ऑफ india के द्वारा यहाँ पे शगुन, शगुन, अ, यहाँ पे वेब पोर्टल लॉन्च किया गया जो कि मॉनिटर करता है सर्व शिक्षा अभियान को, ठीक है। वर्ल्ड BANK के सहयोग से शगुन यहाँ पे वेब पोर्टल को तैयार किया गया था। वहीं अगर आप प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के बारे में बात करते हैं तो बर्थडे के दिन छब्बीस छब, अ, पच्चीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर 2000 में जो है वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य ये था कि ग्रामीण क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में हर कहीं जो है वो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हो, मतलब लोगों को आवागमन में आसानी हो, ट्रांसपोर्ट में आसानी हो, इसलिए एक सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम रही है ये। इसके अलावा गोल्डन क्वाड्रिलेटर की बात करते हैं जो भारत का सबसे बड़ा हाईवे प्रोजेक्ट माना जाता है। इसकी शुरुआत भी अटल जी के द्वारा की गई थी। इसमें देश के, अ, चार महानगरों नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को आपस में कनेक्ट किया गया है। इसको हम गोल्डन क्वाड्रिलेटर कहते हैं। गवर्नमेंट ऑफ india के द्वारा 2022 से लेकर 2019 तक यहाँ पर ये जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है इसके अंतर्गत जो रूरल कनेक्टिविटी है, गांव तक पहुंच बनाने के बाद हर एक गांव यहाँ पे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत जोड़ा जाएगा।
वहीं अगर हम प्रवासी भारतीय दिवस की बात करते हैं, जैसे कि हमारा सत्रहवें नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस हम 2023 में सेलिब्रेट करने वाले हैं, कहाँ पर? इंदौर, मध्य प्रदेश में। तो ये जो प्रवासी भारतीय दिवस की शुरुआत है वो 2003 में अटल जी के द्वारा ही की गई थी और 9 जनवरी की डेट इसलिए चुनी गई थी क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी 1915 में साउथ अफ्रीका से लौटकर आए थे। तो ये सारे काम अटल जी के द्वारा किए गए हैं। अब अटल जी को इनके कंट्रीब्यूशन के लिए कई सारे सम्मान भी दिए गए हैं, जैसे कि उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में पद्म, पद्म विभूषण अवार्ड अटल जी को दिया गया था। वहीं 2015 में अगर आप देखेंगे, 2015 में प्रणब मुखर्जी जी, atal bihari vajpayee जी को भारत रत्न, जो कि भारत का सबसे बड़ा सिविलियन सम्मान है, वो दिया जा रहा है। 2015 में इन्हें भारत रत्न दिया गया। वहीं उन्नीस सौ बानवे में पद्म विभूषण दिया गया। बांग्लादेश लिबरेशन वॉर सम्मान 2016 में मिला। लोकमान्य तिलक अवार्ड 1994 में और आउटस्टैंडिंग पार्लियामेंट्री अवार्ड 1994 में अटल जी को दिया गया। ठीक है, 2009 के बाद से अटल जी की तबीयत खराब रहने लगी। ठीक है, 2009 से अटल जी की तबीयत खराब रहने होने लगी और 2018 में जो है इन्हें एम्स में एडमिट किया गया और किडनी इन्फेक्शन के कारण इनका निधन हो जाता है। तो sixteenth of August, sixteenth August 2018 में अटल जी का निधन हो जाता है, अटल वाजपेयी जी का निधन हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए इन्हें right man in wrong party के नाम से भी जाना जाता है। जैसे ही महात्मा गांधी जी का जब निधन होता है तो महात्मा गांधी जी की जो अस्थियां हैं, बोला जाता है हमारे देश की जितनी भी पवित्र नदियां हैं उन नदियों में जो है वो गांधी जी की अस्थियों को विसर्जित किया जाएगा। ठीक है, और ऐसा हुआ भी था। अलग अलग जगहों पे जाके जो भी हमारे देश की पवित्र नदियां हैं वहाँ पे गांधी जी की अस्थियों को विसर्जित किया गया था। वैसे ही जब अटल जी का निधन होता है तो कहा जाता है कि इनकी अस्थियों को भी हमारे देश की सभी पवित्र नदियों में विसर्जित किया जाएगा। तो आप देखेंगे अलग अलग जगहों पे जाके अटल जी की अस्थियों का भी विसर्जन किया गया है। अब अटल जी की अगर हम वर्क के ऊपर चर्चा करते हैं, इनके द्वारा कई सारी पोयम लिखी गई हैं, पुस्तकों को लिखा गया है, उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। ठीक है, अब इनमें दो पुस्तकों के नाम आपको बिल्कुल नहीं भूलने हैं जो कि एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। एक तो है राजनीति की रपटा, रपटीली राहें। रा, राजनीति की रपटीली राहें उन्नीस सौ सत्तानवे में लिखी गई थी 1997 में, और वही शक्ति से शांति, शक्ति से शांति 1999 में लिखी गई थी अटल जी के द्वारा। ठीक है, कुछ लेख कुछ भाषण, Indian foreign policy new dimension, back to square one, decisive day और नेशनल इंटीग्रेशन 1961, ये सभी रचनाएं जो हैं वो atal bihari vajpayee जी की हैं। ठीक है, और इनके द्वारा कुछ poem भी लिखी गई जिनमें बहुत ही फेमस poem है मेरी इक्यावन कविताएं। तो यहाँ से क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, रिसेंटली एमपीपीएससी के एग्जाम में भी पूछा गया क्वेश्चन है ये।
मेरी इक्यावन कविताएं उन्नीस सौ पंचानवे में atal bihari vajpayee जी के द्वारा लिखी गई हैं। संवेदना और नई दिशा एल्बम है जो कि जगजीत सिंह जी के द्वारा गाया गया है। फिर श्रेष्ठ कविता, क्या खोया क्या पाया और 21 poem, ये सभी पोएम्स जो हैं वो अटल जी की हैं। अगर अटल जी की लेगेसी के बारे में बात करते हैं तो NDA गवर्नमेंट के द्वारा 25 दिसंबर को 25 दिसंबर को हम जो है गुड गवर्नेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि 25 दिसंबर जो होता है वो अटल जी का बर्थ डे होता है, बर्थ एनिवर्सरी होती है। और 2014 में NDA गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया गया था कि 25 दिसंबर को हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करेंगे। वहीं अगर हम वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट टनल के बारे में बात करते हैं जो कि अटल टनल है, अटल टनल जो कि हिमाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी, इसका नाम भी atal bihari vajpayee जी के नाम पे रखा गया है। अगर आप अटल सेतु देखेंगे, अटल सेतु जो कि मांडवी रिवर पे गोवा में है, जो कि एक केबल ब्रिज है, थर्ड लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज है, इसको भी अटल जी के नाम पे ही रखा गया है। वहीं छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा नया रायपुर का नाम भी अटल नगर किया गया है। ठीक है, तो ये कुछ बातें थी अटल जी के बारे में। आपको स्टार्टिंग में पूछे गए सभी प्रश्नों का आंसर यहाँ से वीडियो के दौरान मिल गया होगा। So thank you so much. हम मिलते हैं नेक्स्ट बर्निंग इशू में। आ, अगले ऐसे ही हिस्टोरिकल फिगर को हम डिस्कस करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care.